Hello everyone, welcome to our YouTube channel. आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं Human Personality से रिलेटेड क्वेश्चंस के बारे में। Human Personality से रिलेटेड किस प्रकार क्वेश्चन इस बुक्स में दे रखे हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। क्वेश्चंस का लेवल काफ़ी बढ़िया है, कुछ क्वेश्चन ईजी भी हैं तो कुछ क्वेश्चंस एक बहुत बेहतर अंडरस्टैंडिंग वाले भी हैं। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस के डिस्कशन को। सबसे पहले क्वेश्चन की बात करेंगे, एक मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य में व्यक्तित्व किसको संदर्भित करता है? From a psychological perspectives personality refers to एक व्यक्ति की बर्ताव, सोच और भावना की विशेष शैली, शारीरिक प्रवस्था जो स्वयं को मनोवैज्ञानिक रूप में प्रकट करते हैं, पिछली घटनाओं ने एक व्यक्ति के वर्तमान व्यवहार को जो आकार दिया, विकल्प जो लोग सांस्कृतिक मानदंडों के अनुरूप चुनते हैं। क्या होगा इसका राइट आंसर? एक बार खुद से भी आंसर देने की कोशिश करें, उसके बाद फिर मैं जो आंसर बताता हूँ उस पर ध्यान दें। Right answer option number first हो जाएगा। जो पर्सनालिटी है उसके अंदर देखा जाता है कि एक पर्सन की किस प्रकार की कैरेक्टरिस्टिक्स है, किस प्रकार का वह बिहेवियर करता है, बिहेवियर शो करता है, उसकी थिंकिंग किस प्रकार की है और फीलिंग को किस प्रकार से वह संभालता है। Right answer option number first हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेकंड, किस एक को छोड़कर निम्न में से सभी व्यक्तित्व का पांच बड़े कारकों में से एक है। All of the following are among the big five factors of personality except, किस एक को छोड़कर। अनुभव करने के लिए खुलापन ये इसके अंदर आता है, अंतर्विवेकशीलता ये भी आ जाता है, बहिर्मुखिता ये भी आता है, लेकिन परोपकारिता इसके अंदर नहीं आता। जो बिग फाइव ट्रेट थ्योरी जिसे ओशियन थ्योरी के नाम से भी जाना जाता है, इसके अंदर आपका एक्स्ट्रावर्जन, एग्रीबलनेस, अगर हम बात करें तो कर्तव्यनिष्ठा, संगति, विक्षिप्तता, स्थिरता। विक्षिप्तता स्थिरता मतलब होता है न्यूरो न्यूरोटिसिज्म, स्टेबिलिटी, और जो आपकी ओपननेस होती है वो इसके अंदर आ जाती है। ओपननेस टू एक्सपीरियंस या फिर ओपननेस टू क्रिएटिविटी, ये सारी चीज़ें आपकी बिग फाइव थ्योरी के अंदर आ जाती हैं। तो इसका right answer option number second रहेगा, ऑल्ट्रिज्म इसके अंदर नहीं आता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्ड, मनोवैज्ञानिक जो व्यक्तित्व का अध्ययन करते हैं किसकी जांच करते हैं? Psychologist who study personality investigate. अब ये किसकी जांच करते हैं ये बताना है। विशिष्ट विचारों, भावनाओं और व्यवहार जो व्यक्ति समय के साथ प्रदर्शित करता है, बिल्कुल सही बात है। इन सभी चीज़ों की बात की जाती है कि समय के साथ व्यक्ति व्यक्ति किस प्रकार का व्यवहार, किस प्रकार की भावनाएं, किस प्रकार के विचारों को प्रदर्शित कर रहा है। अनुभव के कारण व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन, ये तो अधिगम की परिभाषा है। संवेदना के संगठन की एक सार्थक व्याख्या, ये नहीं आएगा। माधुर्य या एक व्यक्ति की सजगता, ये भी नहीं होगा। राइट आंसर रहेगा इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट।
कि विशिष्ट विचार और भावनाएं जो व्यक्ति एक समय के साथ प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, विशेषता सिद्धांत विशेषता व्यवहार पैटर्न या गुणों जैसे कि सहमतता या बहिर्मुखता के संदर्भ में व्यक्तित्व का वर्णन करता है। एक अग्रणी विशेषता सिद्धांतवादी था। हमें यह बताना है कि जो ट्रेट थ्योरिस्ट थे, सबसे पहला ट्रेट थ्योरिस्ट कौन था? तो वह था आपका आलपोर्ट, गार्डन आलपोर्ट था, जिसने सेकंड जिसने सेंट्रल, कार्डिनल एंड सेकेंडरी तीन प्रकार के ट्रेट बनाए थे, जिसमें सबसे पहले कार्डिनल ट्रेट की बात करते हैं, फिर सेंट्रल ट्रेट की बात करते हैं और फिर सेकेंडरी ट्रेट की बात करते हैं। तो ये तीन प्रकार के ट्रेट दिए थे आलपोर्ट ने, जो सबसे पहले थ्योरिस्ट थे या फिर सिद्धांतवादी थे जिन्होंने ट्रेट थ्योरी दी थी। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। नौ वर्षीय प्रतीक अपने नवीनतम कलात्मक सृजन के साथ सिर्फ कमरे में घुसा रहता है। वह स्कूल में अपने दोस्तों के बारे में बात करता है। वह गणित की समस्याओं को पढ़ने और उनको हल करना काफ़ी पसंद करता है। फ्रायड के अनुसार प्रतीक के मनोवैज्ञानिक विकास के किस चरण में होने की अधिक संभावना है? ओरल, एनल यानी गुदा, फैलिक, लैंगिक या फिर लेटेंसी काम प्रसूति। देखिए जो स्कूल के बच्चे होते हैं या प्राइमरी स्कूल के जो बच्चे होते हैं वो होते हैं आपके लेटेंसी स्टेज में, और यहाँ पर यह बच्चा भी कहाँ पर है? यह बच्चा भी एक स्कूल में है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा, काम प्रसुप्ति यानी कि latency stage. Oral and anal ये तो प्राइमरी स्टेजेस हैं, इसके बाद आपकी फैलिक स्टेज आती है, तो लेटेंसी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से कौन सा फ्रायड के व्यक्तित्व के लिए मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण की एक आम आलोचना नहीं है? देखिए फ्रायड ने जो अपना सिद्धांत दिया उसकी कई आलोचनाएं की गई, जैसे कि his sample of patient, patients was small and unrespect unrepresentative of the general population. ये बात बिल्कुल ठीक है कि उन्होंने सिर्फ मरीजों का नमूना लिया था जो कि जनसंख्या में बहुत छोटा था, तो इस वजह से तो आलोचना हुई है। उनका सिद्धांत पश्चिमी यूरोपीय और उत्तरी अमेरिकी सांस्कृतिक मूल्यों को दर्शाता है, ये बात भी ठीक। सिद्धांत मनोवैज्ञानिक रूप से विकसित नहीं किया गया था और इस प्रकार पूर्वाग्रह के अधीन है, तो ये बात भी सही है। तो ये तीनों के ही तीनों यहाँ पर स्टेटमेंट ऐसे हैं जिस जो इनकी आलोचना को दर्शाते हैं। सिद्धांत व्यापक नहीं था, उसका मनोविज्ञान पर थोड़ा सा ही प्रभाव पड़ा, यह बात गलत है कि हम ये नहीं कह सकते कि मनोविज्ञान पर उसका थोड़ा सा ही प्रभाव पड़ा, मनोविज्ञान पर इनके सिद्धांत का बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा है। तो यह एक प्रकार की आलोचना नहीं है क्योंकि स्टेटमेंट ही गलत है, बाकी ये तीनों ही आलोचनाएं हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, विकास के मनोगतिक दृष्टिकोण के अनुसार हम सभी मौखीय, गुदीय और लैंगिक चरणों जैसे मनोवैज्ञानिक चरणों की एक श्रृंखला से गुजरते हैं। इन चरणों में से किसी एक पर अनसुलझा संघर्ष होने के कारण हो सकता है। देखिए जब हम इन स्टेज से गुजरते हैं, अगर किसी स्टेज में आ, हमें जो चीज़ चाहिए वह नहीं मिल पाती है तो होता क्या है, निष्क्रिय यौन भावनाएं, उस चरण में निर्धारण, आवेगों का एक अचेतन अवरोधन या फिर एक विकृत लिंग पहचान। देखिए अगर किसी प्रकार की अनरिसोल्व्ड कंडीशन वहाँ पर बन जाती है, इस तरह का कॉन्फ्लिक्ट बन जाता है, तो उस स्टेज में हमें हम फिक्स हो जाते हैं, फिक्सेशन इन that stage, हम उस स्टेज में फंस कर रह जाते हैं। जैसे कई लोग होते हैं जिनकी ओरल स्टेज सही तरीके से पूर्ण नहीं हो पाती है, तो वे आने वाले स्टेजेस में जाकर भी अंगूठे को चूसते रहते हैं उसकी पूर्ति करने के लिए। क्वेश्चन नंबर एट है, मनोगतिक सिद्धांतवादी और चिकित्सक फ्रायड के विचारों को अस्वीकार करें, करते तो हैं लेकिन लिंग व्यक्तित्व का कहें कि लिंग व्यक्तित्व का आधार है, लेकिन वे फ्रायड के इस बात से सहमत हैं। देखिए जो मनोगतिकी सिद्धांतवादी हैं फ्रायड के अलावा और भी हैं, तो करते क्या है कि जो फ्रायड ने बोला है कि भाई जो आपका लिंग है वह व्यक्तित्व का आधार है, इस बात को तो अस्वीकार करते हैं, लेकिन वे फ्रायड की कुछ बातों से सहमत हैं। किस बात से सहमत है? अचेतन मानसिक प्रक्रियाओं का अस्तित्व, ओडिपस और इलेक्ट्रा परिसरों, फ्रायडियन सिद्धांत का अनुमानित अनमूल्य, व्यक्तित्व के कार्यकारी हिस्से के रूप में परम अहम की भूमिका। देखिए वो लोग इस चीज़ को मानते हैं कि अचेतन मानसिक प्रक्रियाओं का अस्तित्व, जो आपकी अनकॉन्शियस मेंटल प्रोसेस होती है उनकी एग्जिस्टेंस है, इस बात को वो सभी लोग मानते हैं। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, प्रतीक एक नया सेल फोन चाहता है जिसे उन्होंने स्थानीय इलेक्ट्रॉनिक्स स्टोर पर देखा था, लेकिन उसके पास इसके लिए भुगतान करने के लिए पर्याप्त पैसा नहीं है। प्रतीक के पास व्यक्तित्व की कौन सी संरचना उसे फोन चोरी करने के लिए कहेगी जब दुकान में कोई उसे नहीं देख रहा होगा? देखो तीन चीजें होती हैं, आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, एड, ईगो और सुपर ईगो। एड यानी कि दानव प्रवृत्ति, ईगो आपका होता है संतुलित व्यक्तित्व या जिसे हम कह सकते हैं कि वास्तविकता पर आधारित, और सुपर ईगो होता है आपका देवता प्रवृत्ति का। अगर चोरी करने की बात कर रहा है तो कौन सी प्रवृत्ति आएगी, वो आपकी इद के अंदर आ जाएगा, इदम के अंदर। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, व्यक्तित्व संरचना के फ्रायड के विचार के मुताबिक कार्यकारी में कार्यकारी में प्रणाली अधिक स्वीकार्य तरीकों से के आवेगों को संतुलित करना चाहता है। देखिए जो आपका ईगो होता है, ईगो इड के आवेगों को संतुष्ट करता है स्वीकार्य तरीके से, जैसे कि आइसक्रीम खाना है, पैसे नहीं है तो चोरी मत करो, उससे जाकर रिक्वेस्ट करो या फिर कहीं से पैसे का अरेंजमेंट करो और उससे खरीद के खाओ। तो जो ईगो होता है ना आपका, जो ईगो, वो इड की भावनाओं को स्वीकार्य तरीके से पूरा कराता है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर इलेवन है, फ्रायड ने प्रस्तावित किया कि विवेक की आवाज का विकास से संबंधित है जो आदर्शों को आंतरिक बनाता है और निर्णयों को मानक मान, निर्णय के मानकों को प्रदान करता है। देखिए voice of conscience is related to the with internalize ideals and provides standard for judgments. यहाँ पर बात चलिए जजमेंट के स्टैंडर्ड की, यानी आदर्शों को आंतरिक बनाने की बात चल रही है। ये सारी बातें करता है आपका सुपर ईगो। जो आदर्शों की बात अगर हम करें और विवेक की आवाज़ की जो हम बात करें तो वो आपके सुपर ईगो के अंदर आ जाते हैं। तो right answer option number second हो जाएगा। ट्वेल्व है, फ्रायड के अनुसार व्यक्तित्व की कौन सी संरचना वास्तविकता सिद्धांत पर काम करती है? वास्तविकता पर जो आपकी काम करती है वो आपका ईगो करता है, यानी कि अहम करता है। मन के संदर्भ में फ्रायड का कौन सा सिस्टम आपको भूखे होने पर लोगों की प्लेट से खाना छीनने के लिए उकसाएगा? तो दाना प्रवृत्ति कौन बताता है? इड बताता है, तो ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रतीक का बॉस उसे खराब समीक्षा देता है जिससे प्रतीक बुरा महसूस करता है और जब वह घर आता है तो वह अपनी पत्नी और बच्चों पर चिल्लाता है। तो इसने क्या करा, कहीं का गुस्सा कहीं निकाल दिया। जब आप कहीं का गुस्सा कहीं निकाल देते हो तो वहां पर आप क्या करते हो, उसे डिस्प्लेस कर देते हो, विस्थापित कर देते हो। तो थर्ड इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, प्रतीक जो आठ वर्षीय लड़का है लगातार अपने तीसरे वर्ग की कक्षा की लड़कियों में से एक को छेड़ता है। वह उसको अलग अलग नामों से बुलाता है, खेल के मैदान में पीछा करते हुए अन्य लड़कों से कहता है कि उसके सिर में जुए हैं। अगर प्रतीक की असली भावना इस लड़की के आकर्षण की तरह अधिक है तो हम ये कह सकते हैं कि प्रतीक का प्रदर्शन कर रहा है। देखिए ये जो लड़का है यहाँ पर, वह लड़का क्या कह रहा है, एक लड़की है, उस लड़की को परेशान करता है, उसके आगे पीछे घूमता है और लड़कों से बोलता है कि इसके सिर में जुए हैं, यानी कि ये इसके बारे में बुरा भला सा बोल रहा है, लेकिन इस लड़की की तरफ इसका है आकर्षण। ये कर क्या रहा है, ये इसके जस्ट अपोजिट काम कर रहा है। जब अपोजिट काम किया जाता है तो उसे हम बोलते हैं रिएक्शन फॉर्मेशन। ठीक है, आपके माइंड में कुछ और है लेकिन आप कर कुछ और रहे हो दूसरों को दिखाने के लिए। ठीक, यानी कि मैं तो मान लो आप किसी को फॉलो करते हो लेकिन दूसरों को दिखाने के लिए मैं इसे फॉलो नहीं करता, उसके बारे में गलत सलत कुछ ही बोलना शुरू कर देते हो, तो वो रिएक्शन फॉर्मेशन के अंदर चला जाता है। तो थर्ड इसका राइट आंसर रहेगा। सिक्सटीन है, तीन साल के प्रतीक ने अपने पिता एक शेफ को देख रहा है जब वह परिवार के लिए भोजन तैयार करता है। इस साल प्रतीक ने अपने जन्मदिन के लिए एक खेल रसोई घर के लिए कहा। राइट्स कहेंगे कि प्रतीक अपने ओडिपल संघर्ष को हल करने के लिए एक तरीके के रूप में की प्रक्रिया शुरू कर रहा है। देखिए अब वो प्ले किचन खरीद रहा है उसके बर्थडे के लिए, जबकि वॉइस प्ले किचन नहीं खरीदते हैं। तो वो एक आइडेंटिफिकेशन की तरह खरीद रहा है क्योंकि उसने देखा है कि एक शेफ है और वह शेफ अपने घर को चलाने के लिए क्या करता है, खाना बनाता है, तो वह चाहता है कि मैं भी ये काम कर सकता हूँ। तो उससे आइडेंटिफाई करेगा उसे कि वह भी तो खाना बना रहा है एक मेल होकर, तो मैं भी बना सकता हूँ। तो यहाँ पर आइडेंटिफिकेशन हो जाएगा।
सेवनटीन है, अनेक बार सरकारी नौकरी की परीक्षा में असफल होने के बाद कई प्रसिद्ध यूट्यूबर इस तथ्य को छिपाते हैं और अपने सब्सक्राइबर से कहते हैं कि वे सरकारी नौकरी नहीं करना चाहते। फ्रायड के अनुसार ये असफल यूट्यूबर कौन सी रक्षा युक्ति का प्रयोग कर रहे हैं? अब ये क्वेश्चन क्यों क्रिएट कर रखा है आप लोग ये समझ ही सकते हो किसकी तरफ पॉइंट आउट करने के लिए। खैर हमें इससे मतलब नहीं, हमें हमारा आंसर टिक करने से मतलब है। तो यहाँ पर हो क्या रहा है, यहाँ पर बात वही चल रही है आपकी रिएक्शन फॉर्मेशन की, ठीक है। यहाँ पर आपका रिएक्शन फॉर्मेशन ही चल रहा है क्योंकि आप उसे चाहते हो, आप गवर्नमेंट जॉब चाहते हो, लेकिन फिर भी आप इस तरह से शो ऑफ कर रहे हो कि आपको उस जॉब की जरूरत नहीं है, तो इसे हम रिएक्शन फॉर्मेशन कहते हैं, ठीक। क्वेश्चन नंबर एटीन है, यदि किसी रोगी को परेशान करने के बारे में बात करने में परेशानी हो रही है तो मनोचिकित्सक मरीज के अचेतन संघर्षों के लिए क्या उपयोग में लाया जा सकता है? तो ये कोई रोगी है, उसको अपने परेशानी के बारे में बात करने में परेशानी हो रही है तो वह उसके अचेतन मन से उन बातों को निकलवाएगा। अचेतन मन से बातों को निकलवाने के लिए कौन से टेस्टों को यूज किया जाता है? तो उसके लिए यूज किया जाता है आपकी प्रोजेक्टिव टेस्ट को, जिन्हें हम बोलते हैं प्रक्षेपण परीक्षण। तो सेकंड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, रोसॉर्क टेस्ट, रोसार्स भी पढ़ लेते हैं इसे। टेस्ट देने वालों को क्या करना होता है? Tell story about a picture with people in it, ये तो आपका टीएटी में होता है, थीमेटिक एप्रिसिएशन टेस्ट में। उनकी भावनाओं और विचारों के बारे में सैकड़ों सवालों का जवाब देना, ये नहीं होगा। कार्य करते समय पर्यवेक्षक एक तरफा दर्पण के माध्यम से देखता है, ये भी नहीं होगा। अस्पष्ट दृश्य उत्तेजनाओं को देखो और बताओ कि वे क्या सोचते हैं, ये बात ठीक है। अस्पष्ट दृश्य उत्तेजनाओं यहाँ पर क्या होते हैं, स्याही के धब्बे दिखाए जाते हैं और स्याही के धब्बों को देखकर आपको बताना होता है कि आपको इसमें क्या देख रहा है, उस हिसाब से उसकी अचेतन मन की चीज़ों को पता किया जाता है कि उसके अचेतन मन में क्या चल रहा है। तो फोर्थ इसका करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, किस प्रकार के मूल्यांकन में विश्वसनीयता के साथ कम से कम समस्या होती है, जिसमें कम से कम रिलायबिलिटी होती है, ये हमें बताना है। Subjective test, projective test, personality inventory या फिर ऑब्जर्वेशनल स्टडी। जो व्यक्तित्व सूची होती है पर्सनालिटी इन्वेंटरी, इसमें पहले से डिसाइडेड क्वेश्चंस होते हैं, उसको यस नो, हाँ ना, ट्रू फॉल्स जैसे करके कुछ बताना होता है, तो इसमें विश्वसनीयता के साथ कम समस्या होती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यवहार मूल्यांकन नहीं है? Which of the following is not a type of behavioural assessment? प्रत्यक्ष अवलोकन, विषयगत संप्रत्यय परीक्षण, रेटिंग स्केल या फिर आवृत्ति गणना।
सॉरी, जो थीमेटिक एप्रिसिएशन टेस्ट है इसमें आपके बिहेवियर का असेसमेंट नहीं किया जाता, इसमें आपकी पर्सनालिटी का असेसमेंट किया जाता है, ठीक। तो option number second right answer इसका हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22, व्यक्तित्व का मूल्यांकन करने की प्रक्षेपित तकनीकों में शामिल है। कौन कौन सी प्रोजेक्टिव टेक्निक्स हैं? पर्सनल इन्वेंट्रीज नहीं है, सेल्फ रिपोर्टिंग भी नहीं है, response to ambiguous stimuli and actuarial methodology जो भी है। राइट आंसर थर्ड रहेगा, ये वो आपका स्याही धब्बा परीक्षण वाला ही है जिसको अलग तरीके से लिखा गया है, तो थर्ड इसका राइट आंसर रहेगा। 23 है, व्यक्तित्व परीक्षण की जो सबसे सीधे पांच कारक मॉडल आयामों का आकलन करता है वो है आपका नियोपीआई। Option number fourth right answer रहेगा। जो व्यक्तित्व का पांच बृहद मॉडल है ना, five factor model of personality, उसको मेजर करता है आपका नियोपीआई। 24 है, व्यक्तित्व सूची बेलंबी प्रश्नावलियां हैं जो लोगों से उनकी विशेष भावना और व्यवहारों के बारे में बताने के लिए कहती हैं। प्रसिद्ध व्यक्तित्व सूची क्या है? पर्सनालिटी इन्वेंटरी। अगर आपको पता भी ना हो और उनके फुल फॉर्म भी मालूम हो तो भी आप बता सकते हो। इसका राइट आंसर होगा M M P I, Minnesota multiphase personality inventory. Option number third इसका राइट आंसर हो जाएगा। 25 है, प्रोजेक्टिव टेस्ट, टेस्ट देने वालों से एक अस्पष्ट उद्दीपक का जवाब देने के लिए कहते हैं। उदाहरण के लिए उसका वर्णन करने, उसके बारे में कहानी बताकर। सुप्रसिद्ध प्रोजेक्टिव टेस्ट का निर्माता कौन है जो उद्दीपक के रूप में स्याही धब्बे का प्रयोग करता है? तो हरमन रोसार्स इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, जो स्याही धब्बे परीक्षणों का यूज करते हैं। 26 है, मिनेसोटा मल्टीफेज व्यक्तित्व सूची एक क्या है? ये एक तरह की इन्वेंटरी है। अब इन्वेंटरी में भी ये किस प्रकार की इन्वेंटरी है? तो ये एक तरह से सेल्फ रिपोर्टेड टेस्ट के अंदर आता है, आत्म रिपोर्ट परीक्षण। आत्म रिपोर्ट परीक्षणों में एक समस्या जिसे शोधकर्ताओं ने दूर करने का प्रयास किया वह था सोशल डिजायरेबिलिटी यानी कि सामाजिक वांछनीयता। क्वेश्चन नंबर 28 है, मूल्यांकन तकनीक जो प्रतिभागियों को उद्दीपक के बारे में एक कहानी बताने के लिए कहती है वह है the assessment technique that takes participants to tell a story about the stimuli they see in the। देखिए वही उद्दीपक के बारे में कहानी बताने की बात चल रही है, कहानी बताई जाती है आपकी टीएटी में। और जो रोर्शार्स इंक ब्लॉट टेस्ट परीक्षण है ना, इसमें धब्बों को देखकर ये बताना होता है कि आपको उसमें क्या दिख रहा है, ठीक है। तो right answer option number fourth रहेगा। मॉर्गन एंड मुर्रे ने ये डेवलप करा था टीएटी, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। व्यक्तित्व का आकलन करने के लिए निम्न तरीकों में से कौन सी एक मनोगतिक मनोवैज्ञानिक के सर्वाधिक उपयोग करने की संभावना है? Which of the following techniques would a psychodynamic psychologist be most likely to assess the personality? अगर कोई साइकोडायनेमिक साइकोलॉजिस्ट है तो कौन सी विधि को यूज करेगा, किस प्रकार के टेस्ट का यूज करेगा? तो ऑब्वियस है अगर साइकोडायनेमिक वाला है तो प्रोजेक्टिव टेस्ट का ही यूज करेगा। Option number fourth correct answer रहेगा।
प्रतीक अपनी कंपनी के लिए नए कर्मचारियों को भर्ती करने के लिए जिम्मेदार है। वे अपने कर्म वे चयनों का मार्गदर्शन करने के लिए वह का उपयोग करने का निर्णय लेता है जो कि उन कर्मचारियों की स्क्रीनिंग में मूल्य दिखाता है जिनके अविश्वसनीय व बेईमान होने की संभावना है। तो इसके लिए यूज करेगा वह ऑब्जेक्टिव पर्सनालिटी टेस्ट। ठीक, कर्मचारियों के मूल्य को बारे में बताएगा, उनकी आ, क्या अच्छाई है, उनके अंदर क्या बुराई है, या फिर जो क्या बोलते हैं जो कर्मचारी वे कहीं अनरिलायबल तो नहीं है, कहीं डिसऑनेस्ट तो नहीं है, इन चीज़ों को बताएगा आपका ऑब्जेक्टिव पर्सनालिटी टेस्ट। तो सेकंड इसका राइट आंसर हो जाएगा।
सुनीता है।
तो ये थे हमारे इसके क्वेश्चन, इसमें थर्टी क्वेश्चन दे रखे थे, वो सारे क्वेश्चन हमने यहाँ पे डिस्कस कर रखे हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट रहा है तो उसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं, या फिर और कोई सजेशन हो तो उसके लिए भी आप कमेंट कर सकते हैं। पीडीएफ Telegram channel पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा, वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड करके प्रैक्टिस करते रहिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.